Top 5 Best Laptop for Developers के लिए तो बही अगर आप as a developer काम करते हो and in 2021 में अगर आपका budget कम है 40,000 के budget में आप एक laptop लेना चाहते हो ये video specially आपके लिए तो start करते हैं number 5 की बात कर लेती है number 5 की बात करते हैं लेकि number 5 की बात करने से पहले मैं आपको बता देना चाहते हूँ जो मैं आपको laptop बताऊंगा for creators के लिए and for developers के लिए बहुत अगड़े होने वाले हम बात करते है number 5 की number 5 पर यार मैंने रखा है HP 14 को अगर इस laptop की बात करूँ यार मुझे बहुत ऐसे बंदे मैसी करते है जिनको HP का laptop चाहिए होता है जिनको Dell का ही laptop चाहिए होता है अगर आप भी उन में से आते हो अगर आपको भी HP का ही laptop चाहिए तो HP 14 आपके लिए best deal हो जकता है अभी इसके specification की बात कर लेते हैं तो ये दो colors में देखने को मिलता है white color में silver color सौरी आता है and इसका black color देखने को भी मिल जाता है तो black color में मुझे ज़्यादा सूट किया तो अगर आपने जाना है तो black color देख लेना है उसके बाद हम इसके display की बात करते हैं तो आपको 16 refresh rate के साथ इसकी display quality देखने को मिलेगी जो कि मैं average कहा सकता हूँ इसकी इतना भी display जो है वो तगड़ी नहीं होती i3 जो 11th generation है सच में बहुत दगड़ा है आपने जो भी heavy software यूज़ करना है जा creator काम करना है जा developer काम करना है आप कर सकते हैं उसके बाद हम बात करते हैं आपको 8 GB RAM मिल जाते हैं अपको आप 16 GB तक कर सकते हैं अपको इसमें SSD ही दीखने को मिलेगी SSD का benefit यह होता है अगर आप data गरा transfer जाधा करते हो वो जल्दी हो जाता है as comparison किया ज़े HDD के साथ एक ग्राफिक कार की बात करूँ आपको integrated graphic card देखने को मिल जाते हैं तो भी अगर आपने office पर करना है उसके बाद भी अगर आपने college university के related आपको चाहिए अगर आपने वीडियो आइटिंग ग सकोगे लेकिन अगर आपने gaming करनी है तो integrated graphic card देखने को मिलता है तो अगर आपने gaming करनी है मैं बस आपको इतना कहना चाहता हूं कि आपने 16 GB RAM जो है वो upgrade कर लेनी है 8 GB RAM की और आपने नहीं जाना अगर आपने कोई भी हैवी भी software यूज़ करना है ठीक है उसके बाद operating system आपक आपको कहा देना जाता हूं मैंने सभी laptops के जो buying link है description box में दियो है अगर आपने check out करने है आप check out कर सकते हो अगर आपने purchase करने है देखना जाते हो deeply देखना जाते हो जैसे भी करना जातो आप कर सकते हो अब आगे बात कहता है number 4 की बात करो number 4 यार मैंने रखी है MI notebook 14 को अगर आपके लिए ये laptop perfect deal हो सकता है और इसके specification बहुत अगड़े देखने को मिल जाते हैं मैंने आपको पहले बता दिया कि इसकी display quality अच्छी मिल जाते हो उसके बाद आपको i5 देखने को मिलेगा 10th generation के साथ तो processor आपको तगड़ा मिल जाता है अगर आपने video editing बगारा भी करने ह सकते हैं आप इस laptop पे कर सकते हो जागर आपने कोई भी हैविस और यूज़ करना है आप इस laptop पे जो easily normally कर सकते हो storage की बात करूं आपको 8GB RAM मिल जाती प्लस आपको 512GB SSD देखने को मिल गया SSD का benefit मैंने आपको पहले बता दिया ग्राफिक कार्ट की बात को इंटर यूज़डी ग्राफिक देखने को मिल जाता है प्लस आपको म्वेंक्स 350 2GB देखने को मिल जाता है लेकिन 2GB ग्राफिक का प्राइज इंक्रीज हो जाता है वह आपको मिल जाएगा 47,000 के बज़ेट में जो कि अपने बज़ेट से उपर बैंटरी की बात करूं आपको 10 hours का बैंटरी बैक प्रवाइड कर देगा प्लस आपको 60 वह और का फास्ट चार्जर देखने को मिल जाता है प्राइस की बात करूं इसका प्राइस भी आपको 41,000 के बज़ेट में मैं मैं नोटबुक फॉरिंग देखने को मिल जाएगा तो मैंने आपको बता दिया है मैं नोटबुक फॉरिंग की बात कर लेते हैं तो सिर्फ इसका यह देखने को मिलता कि जो रैम में उसको आप अपग्रेट करने का option आपको नहीं देखने को मिलता है जो कि सच में एक मानेस प्राइब आ जाता है इन फ्यूचर अगर आपको कोई करना यह अगर आपने वीडियो एक्टिंग करने है अगर आपने गिमिंग करने अगर आप रैम को अपग्रेट करना चाहोगे तो वह आप नहीं कर पाओगे इस लैप्टॉप का सच में एक मानस मट आ जाता है तो तो इसको नंबर फो पर रखा और कोई भी रिजन नहीं है अगर आपको इस लैप्टॉप के और जा सकते हो बहुत अगड़ा लैप्टॉप देखने को मिल जाता है आगे बात करते हैं अभी नंबो थ्री की नंबो थ्री की बात करूं नंबो थ्री पर यार मैंने रखा लिंडो वो आईडिया पैड स्लेम थ्री आई को सबसे पहले नंबो थ्री पर रखने का ये रीजंडवी देखने को मिलता है कि ये लैप्टॉप आपपट ईसका प्लाइग में इसका प्राइस सोब्स्दॉग अकॉर्डिंग देखा दे आपको स्पेसिफिकेशन बहुत दगड़े देखने को मिल जाते हैं मैं ज्यादा समय खराब नहीं करता मैं इसके जो मिन स्पेसिफिकेशन है वह आपको बता देता हूं थोड़ा से डीपली हम बात कर लेते हैं तो डिस्प्ले की बातों को 15.6 फु बहुत अगड़ा मैंने लिंक प्रवाइड किया एक बार आप इसको जरूर करना है ठीक है स्टोरेज की बात करूं आपको एट जीबी रम मिल जाती है अपको ट्वाइलफ जीबी तक कर सकते हो प्लस आपको टू फिफिफ्टे सिक जीबी एसस दी देखने को मिल जाती ग्र मैं आपको बता दिये लिनोवो आइडिया पैट स्लिम थ्री आई के भी प्लस मैं आपको कहा देना जाता हूं अगर आप फाइव परसंट या टैन परसंट आफ ले ले लेती हो एच्बी आपर पे या एस्बी आपर पे इसका प्राइज आपको और भी सस्ता मिल जाते हैं म के बाद इसका प्राइज रेंज बहुत ज़्यादा सही है यार कई बंदे होते हैं अगर आप 40,000 भी पे नहीं कर सकते आपके लिए मैं लेप्टॉप ये वाला बताया है इसलिए मैं इसको रखा नमबर थ्री पे लेप्टॉप पूरा लोड़ेड अगर आपने ऐसा रेंज में लेनोवो हो गया असूस हो गया एंड एसर हो गया बहुत चीज सही प्रवाइड कर देता है अपने कस्टमर्स को तो यार लेनोवो प्रेंट है मैंने आपको पहले भी बता देए अभी मैं रिपीट नहीं करने वाला आगे बात करते हैं नमबर टू नमबर टू बात करो नमबर टू पर यार मैंने रखिया असूस विवर बुक अल्टरा फिफ्टीन को अगर इस लैप्टाप की बात करूं सबसे पहले भई अगर आपको एक स्लिम एंड स्टालिश डिजान चाहिए ये लैप्टाप आपके लिए पॉफेक्ट डील होने वाला है एंड इस प्रिफिकेशन भी आपको पूरे लोड़ेड मिल जाते हैं आपको फिंगर प्रिंट भी देखने को मिल जागा तो आपके लिए बैस्ट दील हो जाएगी बात कर लेते हैं में स्पेसिफिकेशन की थोड़ा से डीपली बता देता हूं तो डिस्प्ले की बात तो उनको इस प्रिफिकेशन के साथ आती तो मैं मैं जितने भी आपको लैप्टॉप बता रहा हूं न सभी में आपको 16 रेट ही देखने को मिलती है इतने प्राइस रेंज में भी इतना भी आप एक्सपेक्टन नहीं कर सकते हैं पर सैस्थर की बात करूं आपको आई थ्री 11 स्टूरेज की बात करूं आपको 8GB RAM मिल जाते हैं अप्रगेड आप कर सकते हो 16GB तक प्लस आपको 256GB SSD देखने को मिल जाते हो प्रेडिन सिस्टम की बात करूं आपको विंटू 10 मिल जाते हैं प्लस आपको MS Office मिल जाता है 2019 वर्जन बैंटरी की बात करूं आपको 6-7 आवर्स जाता है और इसके बात को 41,500 के बजिर तक आपको ये लैप्टाव मिल जाता है आप Y3 11th generation के साथ मिल जाता है 8GB RAM मिल जाते हैं जिसको आप अप अप्रगेड कर सकते हो 16GB तक प्लस आपको एक स्लेम एंड स्टाली से डिजान बगरा भी मिल जाता है तो भई अगर आपको व मैं आपको सिर्फ gaming के लिए इतना खास नहीं करना अगर आपने करने कर सकते हो लेकिन आपने 16GB RAM के और minimum चल जाना ठीक है आगे बात करते हैं No.1 की No.1 की बात करो No.1 पर यार मैंने रखिया Aspire 5 को तो यार मैंने आपको पहले ही बता दिया था जो Lenovo हो गया Asus हो गया एंड जो इसर हो गया वो बहुत सही चीज़ परवाइड करते हैं अपने कस्तमर्स को प्लस इसके स्पैसिफिकेशन बहुत तगड़े मिल जाते हैं मैं आपको बता देना चाहतूँ अगर आपका प्लेट थोड़ा सा इंक्रीज हो जाता है 40,000 से तो आप इस लैप्तॉप के और जा सकते हो गर मैं इस लैप्तॉप की बात को 45,000 के बड़े में देखने को मिल जागा एंड स्पैसिफिकेशन बहुत अग्रे हैं अभी बात करते हैं इसके स्पैसिफिकेशन की तो डिस्प्ले की बात करूं आपको 14 इंच फुलेश्टी प्लस डिस्प्ले मिल जाती है जो क आपको 512 भी देखने को मिल सकती है तो मैंने डिस्क्रिप्शिन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है जो भी आपने लेनी है आप ले सकती है तो थोड़ा सा प्राइज इंक्रीज हो जागा 512 जीबी अगर आप लेते हो ठीक है ग्राफिक कार की बात को निवीडिया जीफो एम तो बही में स्पैसिफिकेशन तो मैंने आपको बता दिये इससर इस्पायर 5 के भी अगर आप एक्स्टा पे कर सकते हो इससर लैप्टॉप आपके लिए बौफए डिल हो सकते है अगर आपको बिलिए फॉरी वान थाजन है आपके लिए असूस लैप्टॉप बैस्ट दील हो सकते हैं अगर आपको बिलिए थर्डी फाउट हो जाता है तो अभी मैंने आपको थर्डी फाउट हो चले के चालिस अजार से अपर भी जो बजट है उसके बारे में भी आपको बता दिया तो आप देख ले ना जो भी लैप्टॉप आपको सही लगता है आप इन में से जा सकते हो अगर आपने को भी हावी सौफ्टर यूज करना आप इन लैपटॉफ पर कर सकते हो तो यार अभी मेरी वीडियो यहीं पर हो जाती है खर्ता है अगर आपको मेरी प्र चलगी यार विडियो को लाइक कर देना, कमेंट कर देना, शेयर कर देना दोस्तों को बें이나 प्लस भे अगर आप कुछ भी पूछना जाते हो आप मुझे comment section में comment कर सकते हो एंड मगर मेरा reply जल्दी नहीं आता Instagram ID मेरी धी हुए है वहाँ पर मैं सही कर ले न, वहाँ पर मैं reply जल्दी कर दे तो अभी मेलते नेक्स्ट वीडियो में ने वीडियो को साथ Thank you